अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज की वीडियो हमारी क्रोशे की थर्ड क्लास है। इस क्लास में आप लोग सीखेंगे कि किस तरीके से आप कपड़े को और नीडल को एक साथ कैसे हैंडल कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत ही बेसिक डिज़ाइन सिखाऊंगी जो आप कपड़े पे बनाना सीखेंगे। इसकी प्रैक्टिस करने के बाद आपकी जो नीडल की जो ग्रिप है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगी कपड़े के साथ। अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम ज्वाइन कर रहे हैं, मेरी दोनों क्लासेस पीछे वाली नहीं ली हैं, तो मैं आपको बताती चलूँ कि अगर आप प्रोफेशनली क्रोशे के साथ बेलिंग या डिफरेंट किस्म के डिज़ाइंस बनाना चाहते हैं कपड़े पे, तो मेरी इन क्लासेस को फॉलो करें, बहुत ही जल्द आप सब बनाना सीख जाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे एक रुमाल ले लिया है अब हमने, और यहाँ पे जो धागा ले लिया है, पहले मैंने दो वीडियोस वूल के साथ आपको सिखाई हैं। यहाँ पे भी आप वूल ले सकते हैं अगर आपसे धागा हैंडल ना हो रहा हो तो। यहाँ पे धागा ले लिया है, उसको इस तरीके से फिंगर पे लपेट लिया है थोड़ा सा। रुमाल की जो किनारियाँ हैं वो इस तरीके से फोल्ड होनी चाहिए, किसी भी एरिया की जहाँ पे आपको ये बनाना है थोड़ा सा फोल्डिंग आगे से होनी चाहिए। इसको नीचे की साइड पे इस तरीके से रखेंगे और ऊपर से इस तरीके से नीडल से होल करेंगे और ये बल नीचे से लेते हुए ऊपर की तरफ जाएंगे और एक फिंगर से नीचे वाला वो जो सिरा है उसको पकड़ के रखना है। एक और बल देंगे, इसके अंदर से निकालेंगे। ये देखिए नीचे वाला जो सिरा है उसके उस वो लॉक हो जाएगा उससे अगर आप दो बल देंगे तो। फिर से एक बल लेंगे और फिर इसके अंदर से निकालेंगे, तीन बल हो गए। अब एक बल लेते हुए उसी होल के अंदर से दोबारा से एक बल लेके जाना है। उसके बाद इसके अंदर से पहले दो में से निकाला, अब फिर मज़ीद दो में से निकाला, ये आपने ख्याल रखना है। फिर से उसी होल के अंदर से एक बल लेके जाएंगे, ये हमने दोनों में से गुजार दिया। 1 2 3 4, चार जो टांके हैं वो यहाँ पे एक और टांका हम इसमें से गुजार लेंगे। 4 से 5 टांके की जो हमारी जंजीरी है यहाँ पे बना लेनी है आपने। उसके बाद आपने जितनी आपकी ये जो लंबी चेन होगी, ये जो 5 टांकों की मैंने यहाँ पे बनानी सिखाई है आपको, उतना आपने डिस्टेंस छोड़ना है। यहाँ पे देखिए नाप के देख लेनी है, उतने डिस्टेंस पे होल फिर से करना है और इसके अंदर से निकालनी है। स्टार्ट करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, अगर आप स्टार्ट कर लेंगे तो आगे बहुत ईजी है। फिर से एक बल लेंगे, अंदर से निकालने के बाद दोनों में से गुजार देंगे। अब फिर से चेन बना लेंगे।
1, 2, 3, 4, 5। फिर से हमने 5 जो बल है उसकी चेन बनाई और फिर से होल करेंगे आगे। डिस्टेंस उतना दरमियान में रखना है जितना 5 चेन का होगा हमारा। फिर से निकाला बल और इसके अंदर से इस तरीके से निकाल देंगे। अगर आपको मुश्किल हो रही है, हम आपके इक्वल डिस्टेंस पे टांका नहीं लग रहा है, तो आपने क्या करना है, पहले का नाप लेना है। 5 जो हमने चेन बनाई थी उसका कितने डिस्टेंस पे लगा है उतने डिस्टेंस पे नाप के आगे सारे डॉट लगा लेने हैं आपने। फिर सिंपली आपने 5 की चेन बनाते जाना है और उसी डॉट के अंदर से आपने उसमें से होल करते जाना है। यहाँ पे देखें फिर से हम होल कर लेंगे। जब आपके डॉट लगे हुए होंगे तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होगी कि आपने कहाँ पे ये टांका लगाना है। फिर नीचे से गुजार के फिर बल लेके आएंगे, फिर एक और बल इन दोनों के अंदर से गुजार देंगे और फिर 1, 2, 3, 4, 5, फिर हम 5 की चेन बना लेंगे और फिर से हम एक होल करके टांका उठाएंगे। इससे क्या होगा कि आपकी जो ग्रिप है वो कपड़े के साथ स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं एक हाथ से मैंने किस तरीके से हम लोगों ने कपड़े को पकड़ा हुआ है और दूसरे हाथ से हम लोग क्रोशिया बनाते जाएंगे। फिर मज़ीद इसी स्टेप को फॉलो करते जाना है, होल करना है, उसके अंदर से इस तरीके से बल लेके ऊपर आना है और फिर उसके बाद इसके अंदर से गुजारने हैं और फिर मज़ीद 4 जो हैं वो जंजीरी के टांके बनाते हुए आगे फिर से टांका उठाते जाना है कपड़े पे। इस तरीके से ये जो चेन है इसको किसी भी स्लीव्स के आगे या बच्चों की फ्रॉक्स पे किसी भी जगह पे आप कर सकते हैं। ये देखें, ये बहुत ही सिंपल एंड यूनिक सी लगती है। ज़रूरी नहीं कि आप 5-5 टांके उठाएं, 2-2 टांके उठा के भी ये डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। बस मैंने इसलिए आपको बताया है कि ज़्यादा प्रैक्टिस के लिए आपको बताया है कि जितनी आपको आसानी हो सके इसको बनाने में उतनी आसानी से आप इसको कर लें। सेम इसी मेथड को फॉलो करते हुए आप किसी भी एरिया पे इसकी बना के प्रैक्टिस कर सकते हैं अगर आपकी ग्रिप अच्छी हो जाती है तो। अगर आपको धागे के साथ बनाना अभी डिफ़िकल्ट लग रहा है तो आप बारीक वाली वूल ले सकते हैं। बारीक वाली वूल का भी बारीक वाली वूल भी आती है, उससे भी आप बना के प्रैक्टिस कर सकते हैं। अदरवाइज़ इसके जो क्रोशिया के धागे हैं वो अलग से मिल जाते हैं जो डिफरेंट कलर्स में होते हैं और उनको बनाना इतनी ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होता, लेकिन उससे फिनिशिंग बहुत ज़बरदस्त आती है। दूसरा ये कि आप अपने ड्रेसेस के साथ मैचिंग कंट्रास्ट के साथ भी बना सकते हैं। ये देखें, इसी तरीके से इसको निकालते जाएंगे टांके।
ये देखें, इस रुमाल की एक साइड मैंने पूरी हम लोगों ने आपको पूरी करके दिखा दी है। यहाँ पे हमने इसको स्टॉप करना है, इसके अंदर से गुजारा और यहाँ पे दोनों के अंदर से गुजार के बल को लूज़ करके स्टॉप कर देंगे। यहाँ मैं डिज़ाइन आपको दिखाती हूँ कैसा आया है ये बनने के बाद। ये देखें कुछ इस टाइप का आया है, कितना ज़बरदस्त लग रहा है। हालांकि हमने कुछ भी नहीं किया और सिर्फ जंजीरी बना के टांके उठाए हैं रुमाल में से कपड़े पे। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आ रहा है तो अपने स्लीव्स के आगे या दामन पे ये बहुत ईजीली बना सकते हैं। देखें दोनों साइड पे कितनी परफेक्ट फिनिशिंग आती है। अगर आप अपने हाथ से काम करते हैं तो किसी भी बेल से इतनी फिनिशिंग नहीं आएगी। अगर आप कोई भी लेस या बेल लगाएंगे तो जितनी आपके हाथ की सफाई इसमें नज़र आ रही है। एंड में हमने इसको नॉट को लॉक करना है, जो हमने जहाँ पे स्टॉप किया है उस धागे को कट करेंगे और ये जो धागा है इस नॉट के अंदर से गुजार के इस तरीके से इसकी नॉट को पक्का कर देंगे। इस तरीके से हमारी ये जो नॉट है वो पक्की हो जाएगी, सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये कभी भी खुल जाए। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ज़रा सी भी कन्फ्यूजन हुई तो मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरी पुरानी क्लासेस को फॉलो करते हुए यहाँ तक देखिएगा इसको, फिर अगर आपको बिल्कुल भी क्रोशिया नहीं आता है तो आप बहुत ही परफेक्टली सीख जाएंगे। यहाँ तक वीडियो देख लिए, वीडियो पसंद आई है लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब किए बिना भी बिल्कुल मत जाइएगा। नेक्स्ट अगेन बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी। तब तक के लिए मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।